नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि tally prime में कैसे आप कंपाउंड यूनिट को क्रिएट कर सकते हैं। कंपाउंड यूनिट को क्रिएट करने से पहले सबसे पहले हमें सिंपल यूनिट को क्रिएट करना होता है, उसके बाद हम कंपाउंड यूनिट को क्रिएट कर सकते हैं। तो tally prime को ओपन कर लीजिए, गेटवे ऑफ Tally से आपको क्रिएट पे जाना है एंड उसके बाद आप इन्वेंट्री मास्टर्स के नीचे देखेंगे यूनिट, यहाँ पे क्लिक करके आप सिंपल यूनिट को क्रिएट कर सकते हैं इस स्क्रीन से। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है तो मैं आपको शो करती हूँ कि कैसे आपको क्रिएट करना है। तो गेटवे ऑफ Tally से हम जाएंगे अल्टर पे एंड मैं आपको शो करूँगी कि कैसे आपको सबसे पहले सिंपल यूनिट को क्रिएट करना है। तो गेटवे ऑफ Tally से अल्टर पे इन्वेंट्री मास्टर्स में यूनिट आप देखेंगे तो सबसे पहले हम केजी का क्रिएट कर लेते हैं सिंपल यूनिट। तो केजी का आपको कैसे सिंपल यूनिट क्रिएट करना है, सिंबल में आपको केजी लिखना है, फॉर्मल नेम में आप किलोग्राम टाइप कर लीजिए एंड उसके बाद देखिए जो यूक्यूसी है तो सिंबल में आपको टाइप कर लेना है केजी, फॉर्मल नेम में आप टाइप कर लीजिए किलोग्राम एंड उसके बाद यूक्यूसी में एक लिस्ट आपको शो होगी, तो यूक्यूसी में आप लिस्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यूक्यूसी में जो लिस्ट आपको शो होगा केजीज किलोग्राम शो होगा, तो उसको सेलेक्ट करके यहीं से एल्ट ए प्रेस कर लीजिए। तो सिंपल यूनिट हमने केजी का क्रिएट कर लिया है। उसके बाद नेक्स्ट मैं आपको शो करूंगी कि कैसे आपको ग्राम के लिए सिंपल यूनिट को क्रिएट करना है। अब चलिए ग्राम का हम सिंपल यूनिट क्रिएट कर लेते हैं। तो सिंबल में आपको जीएम यानी कि जो ग्राम का सिंबल होता है वो आपको टाइप कर लेना है। फॉर्मल नेम में जो ग्राम का फुल स्पेलिंग है वो टाइप कर लीजिए। यूक्यूसी में आपको यहाँ पे जीएम्स ग्राम सेलेक्ट कर लेना है। कंट्रोल ए करके इसको आप सेव कर लीजिए। तो हमने यहाँ पे केजी एंड ग्राम का सिंपल यूनिट क्रिएट कर लिया है। अब कंपाउंड यूनिट क्रिएट करने के लिए यहीं से आपको ऊपर क्रिएट का ऑप्शन शो हो रहा है, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही देखिए ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। तो आपको सिंपल पे क्लिक करना है, कर्सर लेके जाना है। यहाँ देखिए कंपाउंड यूनिट शो हो रहा है तो इस पर क्लिक कीजिए। कंपाउंड यूनिट पे क्लिक करते ही यूनिट विथ मल्टीपल फैक्टर्स ये आपको ऑप्शन शो होगा। तो फर्स्ट यूनिट आपको सेलेक्ट करना है। हम यहाँ पे केजी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखिए केजी में कितने ग्राम्स होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम होते हैं। तो हमें यहाँ पे वन थाउजेंड टाइप कर लेना है। देन सेकेंड यूनिट आपको सेलेक्ट करना है ग्राम। इस टाइप से आपको केजी का कंपाउंड यूनिट क्रिएट करना है। केजी सेलेक्ट करना है, वन थाउजेंड ग्राम करके इसको एल्ट ए करके एक्सेप्ट कर लेना। तो इस टाइप से आपको केजी का कंपाउंड यूनिट क्रिएट करना है tally prime में। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं केजी ऑफ वन थाउजेंड ग्राम पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे शो होगा। अब चलिए एक स्टॉक आइटम को क्रिएट करके देख लेते हैं। तो मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है राइस का स्टॉक आइटम। तो यहाँ पे आप क्रिएट पे जाके क्रिएट भी कर सकते हैं अपने स्टॉक आइटम को। तो मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है राइस का स्टॉक आइटम, मैं आपको शो करती हूँ। तो यहाँ पे मैं राइस टाइप कर लूँगी एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं राइस का हमने क्रिएट किया हुआ है। आप यूनिट देखेंगे तो आपको केजी में शो होगा एंड ऑल्टरनेट यूनिट जो है, अगर ये ऑप्शन आपको यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो एफ ट्वेल्व पे प्रेस करके हमें कॉन्फ़िगरेशन करना है। यहाँ देखिए इन्वेंट्री डिटेल्स में यूज़ अल्टरनेटिव यूनिट्स, इस ऑप्शन को आप यस कर लेंगे तो अल्टरनेटिव यूनिट वाला ऑप्शन आपको शो होगा। एंड यहाँ पे आप कंपाउंड यूनिट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम राइस केजी में भी सेल करते हैं, ग्राम में भी सेल करते हैं, तो यूनिट में आपको केजी रखना है। अल्टरनेटिव यूनिट में ग्राम रख लीजिए, one thousand gram equal to one K G. इस टाइप से आप स्टॉक आइटम को क्रिएट करके अब मैं आपको एंट्री शो करती हूँ कि एंट्री में कैसे शो होगा। तो गेटवे ऑफ टैली से हम we press करेंगे एंड यहाँ पे मैं आपको सेल शो कर रही हूँ। तो यहाँ पे सपोज कीजिए हम कैश में सेल कर रहे हैं, नेम ऑफ आइटम में मैं राइस सेलेक्ट कर लेती हूँ। तो राइस सेलेक्ट करने के बाद देखिए क्वांटिटी में आप यहाँ पे सपोज कीजिए हम टेन के जी या फिर फिफ्टीन के जी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे टेन के जी लिया है। तो आप नीचे देखेंगे आपको ऑल्टरनेटिव यूनिट में टेन थाउजेंड ग्राम शो हो रहा है। इस टाइप से आप कंपाउंड यूनिट को क्रिएट करके एंड सेल परचेस कर सकते हैं Tally Prime में। I wish ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। Thank you and keep watching my videos.